प्रिय विद्यार्थियों, वेलकम स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है KINEMATICS के दूसरे वीडियो में। और इस वीडियो में हमने बात करनी है धीरे धीरे अब उन स्टेप्स की जो हम पहली बार बात कर चुके थे, बहुत से टॉपिक्स थे, तो इस बारी हमने सबसे पहले लेना है KINEMATICS वन डायमेंशन का, क्योंकि मैंने आपको बताया KINEMATICS वन डायमेंशन और टू डायमेंशन की है। इसका मतलब अब हम बात करने वाले हैं उन सारी वेलोसिटीज को जिसके अंदर एक्सेलरेशन और वेलोसिटी के बीच का एंगल या जीरो है या 180 है, इसके अतिरिक्त कोई भी नहीं है, क्योंकि जो इसके अलग एंगल होगा उससे क्या हो जाएगा, आपको बताया मैंने, वो प्रोजेक्टाइल कहलाएगा, टू डायमेंशन हो जाएगा। अभी हम वन डायमेंशन की बात कर रहे हैं। V is equals to U plus A T। देखिए पूरी इसमें आप एक बात ध्यान दीजिएगा, हमारे पास जो EQUATIONS हैं, आपने जो भी EQUATIONS देखी हैं, आप ये ध्यान दीजिए, हमारे पास फिजिक्स के अंदर जो चीजें इस चैप्टर में पढ़ने के लिए हैं वो हमारे पास पांच चीजें हैं। S माने डिस्प्लेसमेंट, U माने इनिशियल वेलोसिटी, V माने फाइनल वेलोसिटी, एक्सेलरेशन को एक्सेलरेशन है आप जानते हैं, त्वरण है, और T टाइम है। तो पांच चीजें हैं हमारे पास। जो इक्वेशन है इनमें एक हटा के बाकी चार की इक्वेशन है। जैसे पहली इक्वेशन है v is equal to U plus A T, इसमें S की बात नहीं हो रही है, डिस्प्लेसमेंट की बात नहीं हो रही है। ये दूसरी इक्वेशन लीजिए, इसमें v की बात नहीं हो रही है, s equals to U T plus half A T square, इस इक्वेशन में फाइनल वेलोसिटी की बात नहीं हो रही है। ठीक है, अब आइए तीसरी इक्वेशन, इसमें v square equal to U square plus two S, इसमें देखिए टाइम की बात नहीं हो रही है। तो पहली वाली में आपने s हटा दिया, दूसरी में आपने v हटा दिया, तीसरे में आपने t हटा दिया। और ये इक्वेशन शायद आपने अधिक प्रयोग नहीं करी होगी, ये वो इक्वेशन है जिसमें u नहीं है। समझ रहे हैं आप? तो मैंने इस ये इक्वेशन कहां दोनों काम आएंगी, ut plus half A T square कहां काम का है और vt minus half A T square कहां काम का, आपको ये बताता हूं। देखिए एक बात मेरी समझिए, अगर आप इनमें से कोई भी, जैसे मान लीजिए पहली इक्वेशन से आप s निकाल, t निकाल लें, t को दूसरे में पुट करके निकाल लें, उत्तर सब में वही आएगा, फर्क सिर्फ इतना है किसी में आप समय अधिक लगाएंगे क्योंकि आपने दो तरीकों से दो इक्वेशन को यूज करके किया होगा, किसी में आप एक में करेंगे, उत्तर वही आएगा, गलत कुछ भी नहीं है। लेकिन कलाकारी क्या पैदा करनी है कि कौन सी इक्वेशन को मुझे कब इस्तेमाल लाना है, शॉर्टकट मेथड मुझे जरूर समझना है, क्योंकि मतलब शॉर्टकट का मतलब इसमें आसानी से क्या होगा, क्यों? क्योंकि आप जो भी प्रतियोगी परीक्षाएं देने वाले हैं बच्चों, इस बात को ध्यान रखें, प्रतियोगी परीक्षा में समय सीमित है।
इस वजह से अब मैं बात कर रहा था ut plus half at square और vt minus half at square को। याद रखना ut plus half at square आप तब इस्तेमाल करेंगे, बहुत बेहतर होगा जब बॉडी इनिशियल एक्सेलरेशन बॉडी में है परंतु इनिशियल वेलोसिटी जीरो है या दी हुई है, तो आपने वो इस्तेमाल कर लिया। लेकिन अगर जीरो है तो क्वेश्चन आसान बन जाएगा, s equals to half at square, क्योंकि u वाला सिस्टम ही खत्म हो गया। इसी प्रकार दूसरे तरीके में जिस समय आपके पास ऐसी बॉडी है जिसको आप डिसेलरेट कर रहे हैं, मतलब नेगेटिव एक्सेलरेशन कर रहे हैं, रिटार्डेशन कर रहे हैं, और उस रिटार्डेशन के बाद बॉडी रुक जाती है तो v जीरो है, तो आपके पास s इक्वल्स टू वी टी वाली में v गायब हो जाता है। वीटी वाला सिस्टम गायब हो गया क्योंकि आपने बॉडी को रोक लिया। याद रखना इसमें a माइनस होगा क्योंकि आप रोक रहे हैं, अपने आप प्लस ए टी स्क्वायर बन जाएगी वो चीज। तो जहां पर कौन सी इक्वेशन को कब इस्तेमाल करना है, इस कलाकारी को आपको अपने मन में रखना है ताकि इसी से आप आगे काम करेंगे। अब देखिए एक ये भी फॉर्मूला है आपके बीच में, distance travelled in nth second, लेकिन nth सेकंड में n एक सेकंड, छठा सेकंड, सातवां, साढ़े छह, मतलब उसी एक सेकंड की बात हो रही है। S nth u plus a by two within bracket two n minus one. Two n माने जिस टाइम मानो आपको छठे सेकंड में चाहिए तो एन की वैल्यू दो हो जाएगी, तो टू एन हो गया बारह, छह दूनी बारह माइनस एक ग्यारह, तो टू एन माइनस वन ग्यारह हो जाएगा। इसको निकालने में हमने कोई खास कलाकारी नहीं करी, वो कैसे करी आपको बता देता हूं मैं, कभी भूल जाएं आप तो। छठे में कितना चलेंगे, छह में चला माइनस पांच में चला, वही तो बनेगा। सातवें में कितना चलेंगे, सात में चला माइनस छह में चला, तो एक कम में कितना चला उसको माइनस कर दिया और ये सीधी इक्वेशन बना दी गई। यदि आप कहीं भूल जाएं इसको माइंड से निकाल सकते हैं। अब ये हमारी KINEMATICS की EQUATIONS थी, इनके बारे में जो महत्वपूर्ण बात अब आपने समझनी है वो है ये कि इन सारी EQUATIONS का नाम equation of uniformly accelerated motion है। मतलब इस इक्वेशन में एक्सेलरेशन नहीं बदल सकती। मतलब मान लीजिए कि दो एक्सेलरेशन है, पहले चार सेकंड के लिए चार की एक्सेलरेशन है, उसके बाद अगले चार सेकंड के लिए एक्सेलरेशन तीन की है, तो आपको जर्नी को दो हिस्सों में तोड़ना पड़ेगा। पहले हिस्से में एक ए है, दूसरे में दूसरा एक्सेलरेशन है, माने एक की जर्नी दूसरे की जर्नी आप दो हिस्सों में तोड़ेंगे। जितनी बार किसी जर्नी में एक्सेलरेशन बदलेंगे उतनी ही बार आपको उस जर्नी के अंदर उस चीज का प्रयोग करना पड़ेगा, उतनी ही बार इक्वेशन बार बार प्रूव होगी, क्योंकि एक से काम नहीं चलने वाला, इस बात को समझिए। इसीलिए इन EQUATIONS का टेक्निकल नाम है equations of uniformly accelerated motion. I hope यहां तक आपको बात समझ आई होगी। चलिए आगे चलें।
अब हमारे पास आता है Calculus का उपयोग। देखिए अब थोड़ा मोटा मोटी आप समझिए Calculus है क्या। <clears throat> देखिए, अगर आपको यह पता है कि कोई चीज एक निश्चित तरीके से बदल रही है, मान लीजिए मैं कहता हूं, अभी आजकल कोरोना चल रहा है उसी से आप समझिए, मान लीजिए मैं कहता हूं कि मेरे इस गांव में, इस शहर में या इस पर्टिकुलर इलाके में रोज के दो केस बढ़ते जा रहे हैं, तो पहले दिन मेरे पास कितने केस हैं, मान लीजिए शून्य, तो एक दिन बाद कितने होंगे दो, दो दिन बाद कितने होंगे चार, तीन दिन बाद कितने होंगे छह, चार दिन बाद कितने होंगे आठ, पांच दिन बाद कितने होंगे दस। बहुत आसान है गिनती, हर बार गिनती निश्चित रूप से बढ़ रही है ना। चाहे गिनती मैं कहूं कि पहले दिन दो बढ़ेंगे, अगले दिन तीन बढ़ेंगे, अगले दिन चार बढ़ेंगे, तो भी मेरे पास एक निश्चित तरीका है। कई बार हमारे पास ये जो बदलने वाला तरीका है ये कांस्टेंट नहीं होता, ये बदलता है और बहुत तेजी से बदलता है। उस समय जब ये चीज बदलाव करती है तब मेरे को Calculus की जरूरत पड़ती है। जैसे अब मैं KINEMATICS से ही आपको इसका उदाहरण देकर समझाऊंगा। वेलोसिटी क्या होती है, देखिए, displacement upon time, change in displacement upon change in time. देखिए हम लोग डेफिनेशन में क्या बोलते हैं, rate of change of displacement is velocity. इसी तरह से rate of change of velocity is acceleration. हमारे पास फिजिक्स की पूरी भाषा में जब भी रेट होएगा, रेट का मतलब होगा उस क्वांटिटी को टाइम से डिवाइड करना है आपने। अब डिफरेंशिएशन पहले समझिए। डिफरेंशिएशन मतलब एक ऐसी चीज जो बदल रही है उसके छोटे-छोटे टुकड़ों में बदल के हमने ये स्टडी करना है उस समय वो कितना बदला, उस समय वो कितना बदला। जैसे आप जिस समय ग्यारहवीं क्लास में आप आए तो आपने ग्यारहवीं से बारहवीं पूरी खत्म करने में आपके पास लगभग बीस बाईस महीने थे। हर महीने में आपकी पढ़ाई में थोड़ा-थोड़ा चेंज होता गया, हर महीने में बाईस महीने में थोड़ी-थोड़ी आपकी पढ़ाई, मतलब आपकी नॉलेज बढ़ती गई। अगर मैं ये जानना चाहूं कि आपकी तेरहवें महीने में कितनी, जीरो से बाईस के बीच में या नौवें महीने में कितनी पढ़ाई हुई, तो आप क्या बोलेंगे, जितना आप नौ महीने में पढ़े माइनस जितना आप आठ महीने में पढ़े, इसी को तो बोलोगे ना। चेंज इन दी पढ़ाई ninth minus eighth divide by one month, क्योंकि रेट पूछ रहा हूं इसलिए कोई भी चीज इस प्रकार delta y by delta x का नाम ही डिफरेंशिएशन है। लेकिन एक फर्क है कि डेल्टा एक्स बहुत स्मॉल है, इसलिए इसको dy by D x लिखते हैं।
बहुत स्मॉल होने के बावजूद वह जीरो नहीं है, क्योंकि अगर किसी क्वांटिटी को जीरो से आप डिवाइड करेंगे तो मैथमेटिकल एरर है, डिवाइड कर नहीं सकते। इसलिए dy by D x को बहुत छोटा है जब, तो delta y by delta x कहते हैं। टेक्निकली मैंने आपके सामने राइट साइड पे लिखा limit delta x tending to zero dy by d x, ये सब आपको कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, आपको इतना पता है dy by d x is differentiation y upon. लेकिन हमारे पास y क्या है और x क्या है, हमारे पास y क्या है और x क्या है, और हम स्टडी कौन सा चैप्टर कर रहे हैं, KINEMATICS. तो इसलिए हमारे पास y को फंक्शन ऑफ x अगर है तो पहले डिफरेंशिएशन को जनरलाइज फॉर्म में कर दीजिए कि x की पावर में कोई चीज मुझे दी हुई है। मान लीजिए मुझे x दिया है, x की पावर n का बदलाव चेक करना है, x की पावर n का बदलाव चेक करना है, तो सीधा फॉर्मूला है n x to the power n minus one. माने जो एक्सपोनेंट है, एक्सपोनेंट कहते हैं जो पावर है, पावर बाहर मल्टीप्लाई हो जाएगी और पावर बाहर मल्टीप्लाई हो जाएगी और जो पावर अब है वो पहले से एक कम रह जाएगी। अब अगली बात ध्यान से, ये जो n है ना, ये हमारे पास फ्रैक्शन में भी हो सकता है, p by q तीन बटा दो भी हो सकता है, ये नेगेटिव भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, उसको डिफरेंशिएट करना इसी प्रकार से। अब ये देखिए हमारे पास ज्यादातर यहां पर टाइम पर खेल होगा, क्योंकि टाइम की displacement upon time, velocity upon time, इन सबसे एक्सेलरेशन और डिस्प्लेसमेंट निकलता है। तो इस टॉपिक में हमारे पास अधिकांश चीजें t पर है, इसलिए मैंने आपको t to the power n का डेरिवेटिव भी यहां लिख दिया, n t n minus one. अब यहां पर आप देखिए, अगर मेरे पास n negative होगा, t की पावर n, सबसे लास्ट वाले को देखिए कि t की पावर n का derivative n t n minus one है। अब आप यहां देखिएगा, अगर मेरा n मेरा नेगेटिव है तो मेरे पास डिफरेंशिएशन नेगेटिव आएगा। N negative का मतलब है वो चीज वन अपॉन की फॉर्म में है, माने one upon t, one upon t square, one upon t cube, इन सब के, क्योंकि वन बाई टी का डेरिवेटिव के लिए आपको टी की पावर माइनस वन लिखना पड़ेगा, उसको ऊपर लेके जाना है। उस केस में आपके पास डिफरेंशिएशन हमेशा नेगेटिव आएगी। और डिफरेंशिएशन एक बार नहीं दो बार कर सकते हैं, दोबारा से डिफरेंशिएट कर दीजिए, वो डिपेंड करेगा आप दो बार डिवाइड करना चाहते हैं टाइम से, एक बार करना चाहते हैं। जैसे अगर आपको डिस्प्लेसमेंट पता है किस तरह बदल रही है, तो आप डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम करेंगे तो क्या आएगा, वेलोसिटी आएगी। और आप दो अलग-अलग स्थानों पर दो अलग-अलग समय पर वेलोसिटी निकाल लीजिए, उनको डिवाइड बाय टाइम करेंगे तो एक्सेलरेशन आएगा। तो आपको डिस्प्लेसमेंट को बेसिकली आप क्या कर रहे हैं, दो बार डिवाइड कर रहे हैं। पहली डिवीजन से आपको मिल रही है वेलोसिटी और दूसरे डिवीजन से आपको मिल रही है एक्सेलरेशन। आइए इसको थोड़ा सा समझें। अब ये देखिए you integration, integration इसका विरुद्ध है, इसका उल्टा है, विलोम है। इसमें क्या है, नाम देखिए, इंटीग्रेशन माने जोड़ना, डिफरेंशिएशन माने तोड़ना।
इसको थोड़ा समझने की कोशिश, जैसे मान लीजिए मैं अपने यहां से चल रहा हूं, चलिए मैं अपना क्या एग्जांपल दूं आपको, आप ही ने जो पढ़ा उसी का एग्जांपल देता हूं। आपने एक स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी पढ़ रखी है। जब आप स्प्रिंग के ऊपर जितना ज्यादा दबाव लगाते हो, स्प्रिंग उतना ज्यादा फोर्स आप पर बाहर की तरफ लगाता है। तो हर बार फोर्स बदल रहा है ना। तो ऐसे केसेस में जब चीज कोई बार-बार बदल रही है तो मैं क्या करता हूं, उसको टुकड़ों में तोड़ता हूं और जानना चाहता हूं उस समय क्या था, उस समय क्या था, उसका नाम डिफरेंशिएशन है। लेकिन यदि मैं छोटे-छोटे टुकड़ों को हर बार छोटे बने, शुरू में स्प्रिंग ने क्या फोर्स लगाई, बाद में क्या लगाई, बाद में क्या लगाई, उसके बाद क्या लगाई, पूरा दबने से पहले क्या लगाई, हर बार छोटे-छोटे टुकड़े किए और उनको स्टडी किया, तो उसका नाम होगा इंटीग्रेशन। छोड़ जोड़ना, वह कहलाएगा इंटीग्रेशन। आपको एक और उदाहरण से मैं अभी डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन आपको याद करा दूं, समझा दूं, उसके बाद इसको करने बैठ जाऊंगा, क्योंकि बहुत डिटेल में कराने का समय न आपके पास है और न ही मेरे पास है, क्योंकि हमारी प्रतियोगी परीक्षाओं की तारीख निश्चित है। अगर आप अपने घर से चल रहे हैं, आठ बजे शुरू हुए और आप अपनी गाड़ी पे जा रहे हैं, ट्रक पे जा रहे हैं, बस पे जा रहे हैं, किसी में भी जा रहे हैं, धीरे धीरे जब आप चढ़े तो उस समय उस गाड़ी की वेलोसिटी जीरो है, स्पीड जीरो है। धीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ेगी, गाड़ी वाला फर्स्ट गियर में डालेगा, दूसरे में डालेगा, तीसरे में डालेगा, एक्सीलेटर करेगा, धीरे धीरे स्पीड बढ़ती जाएगी। तो मान लीजिए आप आठ बजे अपने घर से चले और सवा आठ कहीं पहुंच गए। अगर मैं आपसे पूछूंगा कि आप आपकी स्पीड क्या थी, तो आप मुझे एवरेज तो बता सकते हैं, जीरो और पंद्रह मिनट की, पंद्रह से मिनट के बीच में क्या आपकी एवरेज थी, माने total displacement upon total time. लेकिन अगर मैं पूछूं आपकी आठ बजकर पांच मिनट में क्या स्पीड थी, तो आप क्या बताएंगे? आप तो नहीं बता सकते, क्योंकि आठ बज के पांच मिनट वाली स्पीड आठ बज के पंद्रह मिनट वाली स्पीड से अलग है। तो आप क्या करेंगे, आठ बजकर पांच मिनट का डिस्टेंस निकाल लीजिए, आठ बजकर चार का निकाल लीजिए, उसको डिवाइड करके डिवाइड कर दिए, एक से माइनस करके एक से डिवाइड कर दिए, तो आपके पास स्पीड आ जाएगी। तो वो एक समय की वेलोसिटी निकली। इसी प्रकार अगर मैं हर समय की वेलोसिटी आपको बता दूं कि आठ बजे आपकी स्पीड ये है, आठ बजकर एक मिनट पर ये है, आठ बजकर दो मिनट पर ये है, तो आप मुझे बताइए आप चले कितना, तो हर छोटी छोटी वेलोसिटी को आप टाइम से मल्टीप्लाई करके छोटे छोटे डिस्टेंसेस निकालेंगे। इसके लिए जिनको चाहिए वो KINEMATICS कैलकुलेशन का मेरा अलग से, KINEMATICS कैलकुलेशन का एक अलग से वीडियो है, उसका लिंक मैं इसके नीचे दे दूंगा, आप उसको भी देख सकते हैं डिटेल में Calculus क्या होती है। आइए, तो अब ये तो डिफरेंशिएशन था आपने किया, इसका उल्टा कर दीजिए, डीएक्स को इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए। आप डीएक्स को मन में डेल्टा एक्स मानिए, छोटी चीज मानिए, कोई ये नहीं है कि डीएक्स कोई हवा है, ये पूरा ऑपरेटर है। तो इसी का भाव बना के इंटीग्रेशन में इस प्रकार बन जाता है, x की पावर n इंटू डी एक्स, ये सांप की तरह लगाया जाता है। आप ये मत समझिए सर dx कहां गया, देखिए dx एक ऑपरेटर का नाम है, ये इंटीग्रेशन वाला साइन और इसके आगे लगा हुआ dx, ये दोनों एक ऑपरेटर हैं।
जैसे फाइव प्लस सेवन क्या होता है, ट्वेल्व, तो ये प्लस कहां चला गया सर, हमने ऐड कर दिया इसलिए प्लस गायब हो गया, यही इसीलिए ये ऑपरेटर था। तो इसी आपने ऑपरेटर को आपने समझना और इस तरह करना है। तो जीरो टू ए को, अच्छा जब आप डिफरेंशिएशन कर रहे थे आपने टुकड़ों में तोड़ना है, तो आपसे मैंने पूछा पांच बजकर चार मिनट पर आपकी या पा-, या आठ बजकर पांच मिनट पर या आठ बजकर दस मिनट पर आपकी स्पीड क्या है, तो आपको आठ बजकर दस मिनट के आसपास से मतलब है और नहीं है। लेकिन रिवर्स मान लीजिए आपकी स्पीड बदलती जा रही है, मैंने कहा आप कितना चले, तो आप बोलेंगे सर कब से कब तक। मान लीजिए आपने पांच घंटे चले, मैंने पूछा यार तुम दूसरे घंटे से तीसरे में कितना चले, तो आप क्या करोगे, जहां पर दो पे होगे जहां पर तीन पर होगे, उस पूरे छोटे छोटे डिस्टेंस को जोड़ना पड़ेगा। और वही हमारा इंटीग्रेशन था, x की पावर n के साथ हमने छोटे छोटे dx को मल्टीप्लाई करके सबको जोड़ना शुरू कर दिया, इसकी वैल्यू ये आ गई आपके पास। हमारे पास डिफरेंशिएशन इस फॉर्म में आएगा। अब क्या करेंगे, b क्या है हमारी फाइनल वैल्यू है, x की फाइनल वैल्यू का पुट करेंगे और उसमें से a क्या है initial value, final minus initial से आपको सब पता लगेगा। जब ये t में आ जाएगा तो आप देख सकते हैं t में क्या आएगा, t की पावर n dt में t की वैल्यू आप पुट करेंगे, एक बार b एक बार a, final minus initial. क्यों, मान लीजिए मैंने आपसे पूछा पांचवें घंटे में कितना चले, तो पांच घंटा माइनस चार घंटा, चार माइनस पांच तो नहीं करेंगे ना, क्योंकि फाइनल इज पांच घंटा, उससे कम इज चार घंटा, इसको आप माइनस करेंगे। छठे सातवें आठवें आपने क्या किया उसका कोई मतलब नहीं है। क्लियर, वेरी गुड, यहां तक आशा करता हूं आप समझ आ गया होगा। अब देखिए आगे यूज ऑफ Calculus को मैं शॉर्ट में KINEMATICS में क्या इस्तेमाल होने वाला है वो कहकर मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा, और उसके बाद इसके अगले वीडियो में हम बात करेंगे कुछ एग्जांपल्स जिससे आपको ये क्लियर हो जाए। देखिए डिस्प्ले डिफरेंशिएशन आप करेंगे डिस्प्लेसमेंट का तो वेलोसिटी आएगी, और उसमें जिस टाइम को पूछा वो टाइम रख दीजिए। जैसे एक्स क्यूब की उसने टी क्यूब बोल दिया तो टी क्यूब का डेरिवेटिव क्या आ गया, थ्री टी स्क्वायर। अब टी उसने दो सेकंड में पूछा तो टी को दो पुट कर दिए, चार पूछेगा चार रख दूंगा, जो बोलेगा वो रख दूंगा, तो मुझे एक ही टाइम चाहिए, कब की वेलोसिटी तुम्हें चाहिए। लेकिन इसका उल्टा देखिए, इंटीग्रेशन ऑफ वेलोसिटी करेंगे वो चेंज इन डिस्प्लेसमेंट बताएगा, क्योंकि चेंज दो चीजों के बीच में होती है, अकेली अपने आप में चेंज नहीं होती, इसीलिए आपको चेंज में दो अलग-अलग टाइम बताने पड़ते हैं, तभी तो अपर लिमिट और लोअर लिमिट थी। इसी प्रकार अब देखिए differentiation of velocity is going to give you acceleration, तो वेलोसिटी को डिफरेंशिएट करेंगे एक्सेलरेशन आ जाएगा, लेकिन इंटीग्रेशन ऑफ एक्सेलरेशन करेंगे तो वो क्या बताएगी, चेंज इन वेलोसिटी, आपके वेलोसिटी में कितना चेंज आया ये वो बताएगा।
तो ये मैंने आपको बेसिक्स बताया डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन का, और KINEMATICS में वो बता दिया पिछली चीजें। और अब हम अगले वीडियो में इसके कुछ एग्जांपल्स को स्टडी करेंगे डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन के, जो कि हमें KINEMATICS में इस्तेमाल करने हैं। चलिए, आशा करता हूं आपके लिए वीडियो काम आएगा। धन्यवाद आप लोगों का। इसको यूज करें, लोगों को बताएं ताकि मेरी मेहनत भी उतनी सफल हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जो भी डाउट हो कृपया नीचे लिखें, बताएं मुझे।